ओके जी, हमने काई स्क्वायर टेस्ट देख लिया। अब हम टी टेस्ट की तरफ चलेंगे। क्यों चलेंगे? क्योंकि ये यहाँ स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि जब हम टेस्ट को देखते हैं तो non parametric, alternative and parametric test के अंदर हमने ये चीज़ें देखी थी। आप अगर गौर करें यहाँ पे ये जो ऊपर वाले टेस्ट हैं ये सारे के सारे पैरामेट्रिक टेस्ट हैं और ये नीचे वाले जो हैं ये नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट हैं, ठीक है। हमें जो अजम्पशंस हैं फॉलो करनी है इन टेस्ट पे, जो अजम्पशन नहीं फॉलो करेंगे तो हम इन टेस्ट के ऊपर मूव करेंगे, राइट। यहाँ तक आपको समझ आ गई। अब हम टी टेस्ट की तरफ चलते हैं। मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ लेके आता हूँ सामने और देखते हैं कि टी टेस्ट से भी पहले हमें कौन सी चीज़ों का ख्याल रखना है। और बजाय इसके कि मैं टी टेस्ट पे चलूँ, बेहतर ये होगा कि मैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के टेस्ट पे चलूँ या normally normality test, normal distribution test.